question number 341 factorize minus x square plus 11x plus 60 minus x square plus 11x plus 60 तो इसमें हम सबसे पहले minus को कमन ले लेंगे तो यह होगा x square minus 11x minus 60 और अब हम इसके middle वाले time को split करेंगे तो इसके लिए हमें 60 का factors निकालना पड़ेगा prime factor तो 2 से लेंगे यह 30 होगा अगें 2 से 15 और 3 से लेंगे 5 तो इसके prime factors हो रहे हैं 2 into 2 into 3 into 5 और हमें लाना है minus 11 तो इसको हमें two parts में divide करेंगे एक तो 2 तो जा 4 और यह 5 तरी जाए 4 into 15 और अगर हम 15 में 4 less करेंगे तो 11 होगा बट हमें minus 11 चाहिए तो यह minus plus 4 minus 15 equal to minus 11 इस combination को लेंगे यहाँ पर तो यह होगा x square plus 4x minus 15x minus 60 इदर बना यह है rough work तो first two time में common है x तो यह होगा x plus 4 और last के two time में common है 15 माइनस कमन है और 15 तो 15 कमन लेंगे तो यह 60 15 4 और अब इन में common है x plus 4 तो इसको कमन लेने से first वाले term में x बच रहा है और last वाले term में 15 और इस minus को अगर हम इसमें multiply कर देंगे तो minus 15 plus हो जाएगा plus 15 और जो positive x है वो negative में होगा तो हम इसको लिखेंगे 15 minus x answer प्रोस्ट कर दो स्वारевич कर दो दोष्ट कर दो कर कर दो कर दो दो